हलो एवरिवान, वेलकम टू डीवी अफ रेसी बीज, आज मैं बनारी हूँ गणेश चतुर्ती पे टेजी के लिए भोग, मैं यहाँ बैसन के लड्डू बनारी हूँ, बैसन के लड्डू बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कटोरी बैसन लिया है, यह घर पे पिसावा बैसन ह देना है, चलिए, बैसन के लड्डू बनाना स्टार्ट करते है, लड्डू बनाने के लिए यहाँ मैंने एक कटाई ले लिए, इसमें डालेंगे देसी गी, लगबख एक बड़ा चमच देसी गी डालाए, गी को गरम होने देंगे, यह देखिए, गी गरम हो गया है, अब इस तरह इसे चलाते रहेंगे अगर आपको गी कम लगे तो आप गी उपर से भी डाल सकते हैं इसमें थोड़ा गी ओर डालेंगे लगबग टू टेबिल स्पून गी ओर डालेंगे इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसे हल्का ब्राउन होने तक सेख लेंगे यह देखिए यह हल्का ब्राउन होने लग गया है इसे पास मिनट और पकाएंगे बिलकुल लो फ्लेम पे बेशन का कलर चेंज हो गया है यह अच्छे से शिख गया है अब इसमें डाल रही हूं में दूद यहां मैंने दो चम्मच दूद लिया है जिसमें मैंने डाला है यलो फूड कलर मिक्स कर लेंगे और इसे एक मिनट के लिए और पकाएंगे एक मिनट हो गया है फ्लेम को ओफ कर देंगे इसी तरह एक मिनट चलाते रहेंगे क्योंकि अब इसे एक मिनट में निकाल लेंगे और दस मिनट के लिए इसे ठंडा होने देंगे यह देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है अब इसे ठंडा होने देंगे जब तक यह ठंडा होता है तब तक इसके लिए चीनी पीस के तयार कर लेते हैं चीनी का टे डालती हूं यह देखिए यहां मैंने चीनी को पीस लिया है जितना हमने बेशन लिया है उससे थोड़ा हम चीनी पावडर लेंगे यह देखिए एक कटोरी बेशन लिया था उससे थोड़ा कम मैंने यह चीनी पावडर लिया है चलिए चेक कर लेते हैं यह देखिए 10 मिनट हो अब इसमें डालवी में इलाइची पाउडर मिक्स करेंगे इस तरह से अब इसमें डालवी में चीनी पाउडर इसे भी मिक्स करेंगे इस तरह से यह देखिए इस तरह से मिक्स कर लेंगे अब इसके लड्डू बनाते हैं एक प्लेट लेंगे और इस तरह से लड्डू बनाएंगे यह देखिए लड्डू बनके तयार है इस तरह बनाएं गनेश चत्तुर्ती पे बेशन के लड्डू आप ही घर पे बना सकते हैं बहुत यह आसानी से बेशन के लड्डू अगर आपको मेरी यह रेसीपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइफ चैनल को सस्क्राइब और ज हुआ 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 है